हर हर महादेव गाइस, आप सभी का स्वागत है दोस्तों Shashi's Tadka Kitchen में। तो दोस्तों पकौड़े समोसे तो बहुत खाए होंगे, ब्रेड से बनने वाला ये ये नए तरीके की रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आने वाला है। जब जी करे कुछ नया और झटपट बना करके खाने का, तब आप इसे एंजॉय कर सकते हैं बना करके। और इसे पार्टी के लिए भी बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बना करके रख सकते हैं। तो चलिए फिर देर किस बात की, चलते हैं किचन में और आज की नई रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम रेसिपी बनाने की कुछ तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर चार प्याज को मैंने छील करके लिया है, एक हरी मिर्च लिया है और थोड़ा सा मैंने धनिया लिया है। अदरक मेरे पास आज था नहीं तो आप अदरक भी इसमें डाल सकते हैं और हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं। तो चलिए पहले प्याज को हम इस तरीके से काट लेते हैं। आज की ये ब्रेड से बनने वाली जो रेसिपी हम बना रहे हैं, इसमें आपको प्याज का भी आनंद मिलेगा और ब्रेड पकौड़े का भी आनंद मिलेगा। तो पहले हम प्याज को काट लेंगे पतला पतला सा, और यहाँ पर मैंने प्याज काट लिया है, हरी मिर्च काट लेती हूँ मैं। तो ये हरी मिर्च तीखा है तो मैं एक ही इस्तेमाल करूँगी। और धनिए को भी काट लेना है इस तरीके से। सभी चीज़ों को अब एक बड़े बर्तन में हम ले लेंगे। तो मैंने एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें डालना है हमें कुछ सूखे मसाले। एक चम्मच डाल दिया है हल्दी पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च डाल देना है। यहाँ पर तीखा फिर से मैं बता देती हूँ, आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच हींग डाल देंगे, हींग से बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवर मिलता है। और एक चम्मच हाथों से मसल करके कसूरी मेथी डाल देना है। और दरदरा कुटा हुआ यहाँ पर मैंने इसमें लहसुन डाल दिया है। और एक चम्मच के जितना इसमें डाल देना है मिक्स पिज़्ज़ा सीजनिंग और नमक स्वाद के अनुसार डाल देना है, यानी एक चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है। तो मैंने मिक्स पिज़्ज़ा सीजनिंग थोड़ा सा और डाल दिया है, मुझे कम लग रहा था तो आधा चम्मच मैंने और डाल दिया है। अब इसमें दो से तीन चम्मच मैंने डाल दिया है घी। घी या बटर आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसको खस्ता बनाने के लिए, यानी तेल भी डाल सकते हैं इसमें। तो मैंने यहाँ पर घी डाल दिया है, छोटा चम्मच का जितना तीन चम्मच मैंने घी डाल दिया है। अब बेसन डाल करके, यानी मैंने यहाँ पर डेढ़ कप बेसन का इस्तेमाल किया है। बेसन डाल करके अच्छे से पहले मसल लेंगे ताकि प्याज के लच्छे जो हैं वो खुल जाएं और अलग-अलग हो जाए। तो पहले मसल लेने के बाद अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका हमें गाढ़ा सा घोल बना करके तैयार कर लेना है कुछ इस तरीके का।
तो थोड़ा थोड़ा ही डालना है, एक साथ पानी नहीं डालेंगे। तो देखिए इतना गाढ़ा घोल बना करके तैयार कर लेना है। इसे ढक देना है दस मिनट के लिए। अब इसे साइड में रख देते हैं। चलिए हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर ब्रेड लिया है इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो सबसे पहले ब्रेड के किनारों को हमें निकाल लेना है। ये जो ब्राउन वाला पार्ट है, इसको हमें हटा देना है। इससे हमारी रेसिपी जो है ख़राब हो सकती है, क्योंकि ये ब्राउन वाला पार्ट थोड़ा सख्त होता है, इसलिए इसको हटाना ज़रूरी है। इसका आप फेंकिए नहीं, ब्रेड क्रम बना करके तैयार कर सकते हैं और किसी और रेसिपी के लिए ये ब्रेड क्रम बन करके तैयार हो जाएगा। तो देखिए किनारों को हटाने के बाद बीच से इस तरीके से कट कर लीजिए और चौकोर शेप में इसे काट लेना है। तो देखिए इतने छोटे छोटे पीस में इसको काट करके तैयार कर लेना है। तो इसी तरीके से बाकी ब्रेड के किनारों को निकाल करके इस तरीके से हमें पहले ब्रेड को काट करके तैयार कर लेना है। तो इसी तरीके से बाकी ब्रेड को भी हम काट करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर सभी ब्रेड को इस तरीके से मैंने काट लिया है। चलिए अब बनाने की बारी आती है। तो गैस की तरफ़ चलते हैं, आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। गैस पर यहाँ पर मैंने तेल कढ़ाई में गरम होने के लिए रख दिया है। मैं यहाँ सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ, आप इसे रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं। तो तेल जैसे ही गरम हो जाएगा तो एक एक ब्रेड के पीस को इस तरीके से लेंगे और अच्छे से अपने बेसन वाले घोल को इसके ऊपर कवर करना है और कवर करके तुरंत के तुरंत इसको तेल में डाल देना है। तो एक एक पीस ब्रेड को हम लेंगे और इस तरीके से कवर करेंगे बेसन से और डालते जाएँगे तेल में। तो देखिए, इकट्ठा ही हमें ब्रेड को नहीं डालना है, नहीं तो ब्रेड के पीसेस टूटने के चांसेस हो सकते हैं। तो इसलिए एक एक ब्रेड को ही हमें यहाँ पर बेसन के घोल में लपेटना है और फिर उसके बाद तेल में डाल देना है। और हाँ दोस्तों, जब भी आप पकौड़े या कुछ और चीज़ें फ्राई करते हैं तो तेल जो है मीडियम गरम होना चाहिए। ज़्यादा गरम तेल में इन पकौड़ों को हम फ्राई करेंगे। एक तो ये जल्दी फ्राई हो जाएँगे और कुरकुरे नहीं बनेंगे और दूसरा ये कि ये तेल बहुत ज़्यादा सोख लेंगे। इसलिए जब भी आप पकौड़े या कोई चीज़ फ्राई करते हैं तो मीडियम गरम तेल में ही फ्राई करें। इससे आपके तेल भी नहीं सोखेंगे पकौड़े और आपके पकौड़े भी कुरकुरे बनेंगे।
और अगर आपका तेल कम गर्म होगा तब भी ये बहुत ज़्यादा तेल पी लेंगे। तो इसके लिए मीडियम गरम तेल में ही आप इस पकौड़ों को फ्राई करिएगा तो तेल आपका बिल्कुल भी आपका नहीं सोखेगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा और उसके बाद आप उलटते पलटते हुए सभी को फ्राई कर लीजिए। जब अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसे आप तेल से बाहर निकाल करके किसी टिश्यू पेपर पे या फिर किसी पेपर पे आप रख सकते हैं ताकि ये एक्स्ट्रा तेल जो है सोख ले। तो देखिए उलटते पलटते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर मैंने इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक दोनों साइड से फ्राई कर लिया है और इसी तरीके से बाकी बचे पकौड़ों को भी हम फ्राई कर लेंगे। तो है ना टू इन वन, इसमें आपको ब्रेड पकौड़े का भी आनंद मिलेगा और प्याज पकौड़े का भी आनंद मिलेगा। तो जब भी कुछ अच्छा खाने का मन करे और झटपट बनाने का मन करे तब आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। आप सब इसे पार्टी के लिए भी बना करके रख सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन और ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत अच्छा लगता है, गर्मा गर्म खाने में क्रिस्पी होता है और बहुत स्वादिष्ट लगता है। इस पकौड़े को अगर आप स्टार्टर के रूप में सर्व करना चाहते हैं तो इसके ऊपर से चाट मसाला अच्छे से स्प्रिंकल कर दीजिए और मिक्स कर लीजिए, या बच्चों के लिए इसको सर्व करके एंजॉय करना चाहते हैं तो इसके ऊपर से आप चीज़ भी गर्मा गर्म पकौड़ों के ऊपर ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो बच्चों के लिए, पार्टी के लिए अगर बच्चों के बनाना चाहते हैं तो चीज़ भी ग्रेट करके आप सर्व कर सकते हैं। तो इसे आप जैसे चाहे मन चाहे तरीके से सर्व कर सकते हैं और इसे आप सॉस या चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आज की ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।